पास दिसंबर को देवेन फड़नविस ने महाराश्च के मुख्यमंत्री पत की शपत ले ली वहें एक नाचिंदे और अजीत पवार को उप्य मुख्यमंत्री पत की शपत दिलाई गी आजाद मैदान में आयोजित हुए शपत ग्रहन कारिक्रम में प्रधान मंत्री नरेंद् एक नाचिंदे भी नजर आ रहे हैं दावा किया जा रहा है कि शपत ग्रहन समारो में पीम मोदी ने एक नाचिंदे को इगनोर कर दिया मैला कॉंग्रेस की सोचल मीडिया इंचार्ज ने एक्सपर वीडियो को शेयर किया इस पोस्ट पर उन्होंने अंग्रेजी में जो इसके अलावा कई यूजर्स ने इन ही दावों के साथ इस वीडियो को शेयर किया है तो क्या शपत ग्रहन समारों के दौरान पीम मोदी ने एक नाचिंदे को इगनोर किया क्या है वारल हो रहे क्लिप की सच्चाई आज के पड़ताल में हम इसी दावे की सच्चाई जानें थोड़ी कोशबीन करने पर हमें डीडी न्यूस के आधिकालिक हैंडल से 6 निसंबर को ओच सरमेनी की पोस्ट की गई वीडियो मिली इसमें मंच पर हीम पीम मोदी को पूरी गर्म जोशी से एक नाचिंदे के साथ हाथ मिलाते हुए देखा जा सकता है तो यहीं ये बात निके दौरान पीम मोदी का शिंदे को इग्नोर करने वाला दावा सही नहीं है लेकिन फिर वारेल हो रहे हैं वीडियो की कहानी क्या है इसे जानने के लिए हमने अलग-अलग मीडिया संसानों की समारों से जूड़ी लाइव स्ट्रीमिंग देखी समचार एजेंसी एए ए के सबी लोग खड़े हो जाते हैं पीम मोदी राजना सिंग और एकनाच शिंदे के बीच में बने जगे से मंच पर एंट्री लेते हैं इस दौरान वो मंच पर आगे बढ़ते हुए देवेंद्वर्नविस का अभिवादन सुविकार करते हैं वारल वीडियो उसी के बाद क लेता है इसके बाद राश्रगान होता है और शपड़ ग्रहन की प्रक्रिया शुरू होती है सबसे पहले देवेंद्वर्नविस डेते हैं उसके बाद एकनाच शिंदे टिप्टी सीम के पकी शबत लेते हैं शिंदे शबत लेने के बाद अपने सीट पर वापस आते वग र अधिकारेक एकसेंडल से 5 दिसंबर को पोस्ट की हैं इसमें उन्होंने एक तस्विर एकनाच शिंदे के साथ हात मिलाते हुए भी पोस्ट की है पोस्ट की कैप्शन में उन्होंने तीनों नेताओं यानि पड़नवीर, शिंदे और पवार को धनेवाद दिया है साथ ही महराष्ट की जनता को सुशाशन का भरोसा दिलाया है तो कुल मिलाकर शपत ड्रहन समारों में पियम नरिन मोधी का एकनाच शिंदे को इग्नोर किये जाने का दावा रामक है समारों में पियम ने शिंदे के साथ शपत लेने के बाद उनसे हात मिलाया था फिलाल इस वीडियो में इतना ही ये पर्टाल कीती है हमारे साथ ही शुबमने देश दुनिया के तमाम खबरें आप ललंड़ा पर देखते रहें शुक्रिया